हमारा दृष्टिकोण थोड़ा नीतीश जी से अलग है, हमारी पार्टी का ही दृष्टिकोण अलग है, इसका हम समर्थन करते हैं। लेकिन इतना ही तक बोले ना, इस सरकार से मांग करें ना, लेकिन वो जो बोल रहे हैं उससे भाजपा के पक्ष मजबूत हो रहा है और उनको पता ना क्या समझ में आ रहा है। अभी भाजपा पर निशाना साधने की ज़रूरत है, देश से भाजपा को हटाना होगा। और मांग उठा चुके हैं कि पीड़ित परिजनों को मुआवजा मिलना चाहिए, लेकिन जो पीड़ित परिवार है उसकी क्या गलती है?
हमारे साथ हैं अभी माले विधायक अमरजीत कुशवाहा। अमरजीत जी, Sudhakar Singh आरजेडी विधायक हैं, वो लगातार नीतीश कुमार के ऊपर हमलावर देखे जा रहे हैं। आप भी गठबंधन के विधायक हैं, क्या लगता है कि इस तरह से गठबंधन धर्म का पालन हो पा रहा है? Sudhakar Singh सही है या नीतीश कुमार सही है?
देखिए, पहली बात है कि हम लोगों ने भी बिहार के भीतर 9 अगस्त के दिन जो काम किया था वो किस लिए किया था? वो देश की ज़रूरत थी। देश में मोदी की सरकार संविधान को तहस नहस कर रही है, लोकतंत्र ख़त्म कर रही है, आज़ादी जो हमें मिली है उस पर हमला हो रहा है, बोलने की आज़ादी तक लोगों की छीन ली जा रही है, लिखने की आज़ादी छीन ली जा रही है। तो इस तरह के जो डेमोक्रेसी ख़त्म करने की कोशिश हो रही है और लगातार पैसे के बल पर अपने तमाम कॉन्स्टिट्यूशन पर कब्जा करके उसके धमकी दिखा करके सरकारों को पलटने की जो लगातार पलटी जा रही है, इससे देश में लोकतंत्र नहीं बच सकता है। इसलिए हम लोगों ने भाजपा को सत्ता से बेदखल करके नीतीश जी का समर्थन किया। लेकिन अब हम नीतीश जी से भी उम्मीद रख रहे हैं कि नीतीश जी बिहार के भीतर जो भाजपा के साथ रह करके जो गलत कार्य हुए हैं, जो करप्शन बढ़ा है, जो अपराध बढ़ा है, उसमें अब तो कम से कम बदलाव हो, सुधार हो।
नहीं, नहीं, आ, हमारा प्रश्न ये, ये था ही नहीं।
और और जहाँ तक सुधाकर Sudhakar Singh के बारे में आप कह रहे हैं, तो Sudhakar Singh क्या बोलेंगे, कौन विधायक क्या बोलेगा, उस पर जो है ज़्यादा हम बात करने के लिए तैयार नहीं है।
जी जी।
इसलिए कि आरजेडी और Tejashwi जी जो उस पार्टी के मुखिया हैं, जो हमारे नेता हैं, वो पूरी तौर पे सरकार के नीतीश जी के साथ खड़े हैं। अब एक आध विधायक क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं, ये कोई नोटिस लेने वाला चीज़ नहीं है।
नीतीश कुमार की नीतियों को वो विरोध करते हैं, बिहार में कल मंडी कानून लाने की बात करते हैं।
अरे भाई, पहले पहले देखिए, मंडी मंडी बिहार में आवे, ये बात सही है, इसका हम समर्थन करते हैं, लेकिन इतना ही तक बोले ना, इस सरकार से मांग करें ना, लेकिन वो जो बोल रहे हैं उससे भाजपा के पक्ष मजबूत हो रहा है और जो देश के देश के लिए खतरनाक है, देश में फांसीवादी भाजपा लोकतंत्र को ख़त्म करके हिंदुस्तान जो है खतरे में डाल रही है, तो हिंदुस्तान बचाना जरूरी है।
यानी आप कहना चाह रहे हैं कि Sudhakar Singh बीजेपी के एजेंट के तौर पे काम कर रहे हैं?
नहीं, एजेंट नहीं मैं कह रहा हूँ, उनको पता ना क्या समझ में आ रहा है। अभी भाजपा पर निशाना साधने की ज़रूरत है, देश से भाजपा को हटाना होगा और तब जो है आपस में जो कुछ कमियां होगी उसको ठीक किया जाएगा।
जी। शराब हत्याकांड हुआ, उसके बाद नीतीश कुमार का समाधान यात्रा हो रहा है, क्या लग रहा है कि जो पीड़ित परिवार है उनसे मुलाकात होगी?
देखिए, पीड़ित परिवार से मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, क्योंकि शराब के मामले में हमारा दृष्टिकोण थोड़ा नीतीश जी से अलग है, हमारी पार्टी का ही दृष्टिकोण अलग है। हम लोग पिछले दिनों नीतीश जी से, माननीय मुख्यमंत्री जी से मिल करके मांग उठा चुके हैं कि पीड़ित परिजनों को मुआवजा मिलना चाहिए। नीतीश जी ने इस सवाल पर कहा कि पहले जो लोग शराब बेचते थे उन्हीं से उन्हीं से वसूल करके मुआवजा दिया जाता था, इस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दिया, इसलिए हम मुआवजा नहीं दे सकते हैं। लेकिन अभी भी हमारा मानना है कि अगर जनता की सरकार है, जनपक्षीय सरकार है, लोकप्रिय सरकार है, तो इसका फ़र्ज बनता है कि जो लोग शराब पिए वो गलती किए, और जो शराब बेचवा रहे हैं, बेच रहे हैं, वो तंत्र भी गलती कर रही है, उनको भी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन जो पीड़ित परिवार है उसकी क्या गलती है? वो असहाय है, उनके बाल बच्चे असहाय हैं। हमने एक परिवार में ऐसा भी देखा जिनके घर में कोई नहीं है, छोटे-छोटे बच्चे हैं और महिलाएं हैं, तो वो उनके जीवन कैसे चलेगा, निश्चित तौर पे सरकार को इस पर विचार करना चाहिए।
लेकिन नीतीश कुमार और Tejashwi Yadav तो अडिग हैं कि नहीं, मुआवजा नहीं दिया जाएगा, मिलने भी नहीं जाएगी सरकार वहाँ।
तो उन लोग का अपना स्टैंड मैं तो पहले ही कह दिया कि मेरा हम लोग का स्टैंड अलग है। हम सरकार से अभी भी मांग कर रहे हैं, हम सरकार से विनम्रता पूर्वक आग्रह भी कर रहे हैं, हम सरकार का समर्थन किए हैं, इसलिए हम आग्रह ही कर रहे हैं कि भाई सरकार जो है इस पर विचार करे और मुआवजा दे। Tejashwi जी भी इस पर विचार करे, मुआवजा दे। पीड़ित परिजनों के कोई दोष नहीं है, कोई गलती नहीं है। इसको और भी गहराई से विचार करके देखना चाहिए। बड़े-बड़े माफियाओं को जेल भेजा जाना चाहिए। गरीब गुरबों पर कार्रवाइयाँ ज़्यादा हो जा रही है, थोड़ा ठीक नहीं है। गरीबों को छोड़ करके गरीबों को बख्शना चाहिए।
तो आप मानते हैं कि नीतीश कुमार का जो शराबबंदी कानून है वो असफल है, जिस कारण इस तरह की घटनाएं हैं वो हो रही है, इस तरह की प्रतिक्रिया निकल कर आ रही है?
शराबबंदी अच्छी चीज़ है और शराबबंदी से कुछ मामले में सुधार भी हुआ है। कुछ लोग शराब पीना छोड़े भी हैं और बिल्कुल जित अनियंत्रित था वो अनियंत्रण जो है अब नहीं है, थोड़ा सा नियंत्रण लगा है।
कानून सफल है या नहीं बिहार में?
और कानून तो ज़रूरी ही था, अब सफलता तो प्रशासन को लाना है, सरकार के तंत्र को ले आना है। तो सरकारी जो तंत्र को जितना करना चाहिए इस मामले में, जी जी जी, जो सरकारी तंत्र को जितना करना चाहिए उस मामले में सरकारी तंत्र को जो करना चाहिए वो नहीं कर पा रहा है, कम कर पा रहा है, और प्रयास करना चाहिए ताकि जो है बड़े-बड़े माफिया जेल जाएं, गरीब गुरबे पर कार्रवाई कम हो, शराबबंदी सही से लागू हो।
प्रशासन तो सरकार के अधीन ही है ना।